अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक एयर स्ट्रक्चर, जिसमें हम एयर के डिफरेंट पार्ट्स जो हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। Have look. जैसे बॉडी के लिए बाकी के सेंस आर्गन इंपॉर्टेंट हैं, वैसे ही एयर इंपॉर्टेंट है। जितने इंपॉर्टेंट विजन्स है उतनी ही इंपॉर्टेंट हेयरिंग है। और हेयरिंग में जो हेल्प आउट हमें करता है वो करता है एयर। एयर ना सिर्फ हेयरिंग में हेल्प आउट करता है बल्कि ये बॉडी बैलेंस को भी मेंटेन रखता है। एयर के अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो इसके थ्री मेजर पार्ट्स हैं, external ear, middle ear and internal ear. इसे हम ग्राफिकली देखते हैं कि ये पार्ट कैसे के नज़र आते हैं। एक्सटर्नल ईयर के थ्री मेजर पार्ट्स हैं, पिन्ना जो एक्सटर्नली हमें नज़र आता है, ऑडिटरी कनाल ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, और टम्पैनम जिसे कॉमनली एयर ड्रम, ड्रम बोलते हैं, कान का पर्दा, ये स्ट्रक्चर ये एक्सटर्नल ईयर्स के हैं। मिडल ईयर की बात करें, इसमें आता है मेलस, इंकस एंड स्टेपीज, ये तीन बोन्स, और इसके साथ भी एक ट्यूब कनेक्ट होती है जो एयर को नेजल कैविटी के साथ कनेक्ट करती है, उसे बोलते हैं Eustachian tube. Just next to middle ear is inner ear, जिसके पार्ट हैं semi circular canals, oval window, round window, cochlea और नर्व्स। इस चीज़ को अब हम डीपली देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करते हैं एक्सटर्नल ईयर। एक्सटर्नल ईयर के थ्री मेजर पार्ट्स हैं, pinna, auditory canal and ear drum, tympanum. Now we move toward pinna. Pinna is the broad external part. Pinna जो होता है एक्सटर्नल बैरूनी पार्ट होता है, ये ब्रॉड होता है, चौड़ा होता है, ये कार्टिलेज का बना हुआ होता है और इसके ऊपर स्किन मौजूद होती है। पिन्ना का फंक्शन ये है कि ये साउंड वेव्स को ऑडिटरी कनाल की तरफ मूव करवाता है। ऑडिटरी कनाल्स के अंदर स्पेशल ग्लैंड्स होते हैं जो वैक्स प्रोड्यूस करते हैं। वैक्स और हेयर जो हैं ये ऑडिटरी कनाल के अंदर स्मॉल इंसेक्ट्स, जर्म्स और डस्ट को दाखिल नहीं होने देते, उससे बचाते हैं ये। In addition to this, wax auditory canal का टेम्परेचर उसे रेगुलेट करती है और उसके अंदर वेटनेस जो है वो डेवलप किया रखती है, नमी को बरकरार रखती है। ऑडिटरी कनाल एंड होती है एयर ड्रम के साथ। एयर ड्रम जो होता है ये थिन मेम्ब्रेन है जो एक्सटर्नल एयर को मिडल एयर से सेपरेट करता है और सुनने में इसका बड़ा अहम रोल है। Second portion is middle ear. Just next to external ear एक चैम्बर होता है जिसे मिडल ईयर बोला जाता है। इसके अंदर थ्री स्मॉल बोन्स होती है जिन्हें मिडल ईयर ओसिकल्स बोला जाता है और ये एक चेन के अंदर मौजूद होती है। इन मूवेबल बोन्स में शामिल है मेलस, इंकस, स्टेपिस।
मैलिस जो होता है एयर ड्रम के साथ अटैच होता है। मैलिस का लिटरली मीन होता है हैमर। इसकी शेप हथौड़े की तरह की होती है, इस वजह से इसे मैलस बोला जाता है और ये एयर ड्रम के साथ कनेक्ट होता है। Just next to malleus is incus. Incus का लिटरली मीन होता है एनविल। लोहार के पास एक स्ट्रक्चर मौजूद होता है जिसके ऊपर वो लोहे को शेप देता है हथौड़े के साथ, उस स्ट्रक्चर को इंकस बोला जाता है और इस बोन की शेप वैसी की होती है, इस वजह से इसे इंकस कहा जाता है। इंकस के बाद आती है स्टेपीज, और स्टेपीज का लिटरली मीन होता है स्टिरप, घोड़े की रकाब, जिसके अंदर घुड़सवार जो है अपना पाँव रखता है। और स्टेपीज जो है इंकस को कनेक्ट करवाती है ओवल विंडो के साथ। ओवल विंडो जो है ये मिडल ईयर को इनर ईयर से सेपरेट करता है और मिडल ईयर जो होती है नेजल कैविटी के साथ कनेक्ट होती है थ्रू यूस्टेकियन ट्यूब, और ये ट्यूब जो है ये एयर प्रेशर को रेगुलेट करती है एयर ड्रम के दोनों साइडों पर। तो ये स्ट्रक्चर थे मिडल ईयर्स के, और इसकी बोन बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये इसी सीक्वेंस में मौजूद होती है, पहले मैलस, इंकस, स्टेपिज और फिर इसके बाद Eustachian tube. Important MCQ, stapes जो है हमारी बॉडी की सबसे छोटी बोन है। अगर हम इसकी लेंथ की बात करें वो होती है टू टू थ्री मिलीमीटर। ये स्ट्रक्चर हम देख चुके हैं। The last portion is inner ear. Inner ear के थ्री पार्ट्स हैं, vestibule, semi circular canals, cochlea. Vestibule जो होता है ये इनर ईयर के सेंटर में मौजूद होता है और इसके पिछली साइड पर मौजूद होती हैं सेमी सर्कुलर कनाल्स। ये थ्री कनाल्स जिनका हाफ सर्कल बना हुआ होता है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर मौजूद होते हैं जिन्हें बोला जाता है सेमी सर्कुलर कनाल्स, और इनके अंदर फ्लूइड होता है। कॉक्लिया की भी थ्री डक्ट्स होती हैं और ये एक दूसरे के इर्द गिर्द क्वाइल्ड हुई होती हैं, लिपटी हुई होती हैं, जैसे एक घूंगा होता है। और साउंड वेव्स को फील करने वाले जो रिसेप्टर्स होते हैं वो इसी के अंदर मौजूद होते हैं, इसकी मिडल डक्ट के अंदर, जो किसी साउंड, किसी आवाज़ को डिटेक्ट करते हैं, महसूस करते हैं और नर्व इम्पल्स जनरेट करते हैं, जिसे फिर हम अंडरस्टैंड करते हैं। तो ये था structure of ear, inner ear, middle ear और फिर उसके बाद एक्सटर्नल ईयर। तो ये तीन स्ट्रक्चर हमने डिस्कस किए हैं। अल्लाह हाफिज़।